हेलो दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे Bihar Police के लिए practice set. क्या देखेंगे? Bihar Police के लिए practice set. ये practice set जो है आपका फुल practice set होगा, तो आप लोग इस वीडियो पे पूरे अंत तक बने रहिएगा और यदि चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आप भी कमेंट बॉक्स में जो है क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा, जो भी आपको आंसर आता होगा। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है, जालियांवाला बाग नरसंहार के दोषी जनरल डायर को गोली किसने मारी थी? तो जालियांवाला बाग हत्याकांड जो है सबसे पहले हुआ कब था? तो ये जो हुआ था आपका तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था। कहाँ हुआ था? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को पंजाब के अमृतसर नामक शहर में। कहाँ हुआ था? पंजाब के अमृतसर नामक शहर में। इसमें जो है आपका जो पंजाब का लेफ्टिनेंट गवर्नर उस समय जो था वो था ओ डायर। कौन थे? ओ डायर। ओ डायर ने गोरखा रेजिमेंट, गोरखा रेजिमेंट के जो ब्रिगेडियर थे आर डायर, आर डायर को इन्होंने आदेश भेजा और ये जो है आर डायर वहाँ पंजाब के अमृतसर, अमृतसर में गए जालियांवाला बाग में और निहत्थे लोगों पर गोलियाँ चला दी। क्या चला दी? निहत्थे लोगों पर गोलियाँ चला दी, जिसके कारण जो है कई सारे लोग मारे गए, बहुत सारे लोग मारे गए। जबकि अंग्रेज़ों के आंकड़ा के अनुसार तीन सौ उनासी लोग वास्तव में मारे गए थे। कितने मारे गए थे? तीन सौ उनासी लोग मारे गए थे। और इस, इस, इसकी खबर जो है, जो जालियांवाला बाग, बाग में जो सम्मेलन हो रहा था, इसका जो मैसेज था ये अंग्रेज को कौन पहुंचाया था? तो ये जो है हंसराज नामक व्यक्ति। कौन पहुंचाए थे? हंसराज नामक व्यक्ति पहुंचाए थे। जबकि कांग्रेस ने इसके, इसकी जांच के लिए कौन सा समिति का गठन किए थे? तो मदन मोहन मालवीय समिति। कौन सा समिति था? मदन मोहन मालवीय समिति का गठन किया इसकी जांच करने के लिए। और इसी बीच जो है एक भारतीय जो है छोटा सा बच्चा जो इस आंदोलन को देख रहा था, उनका नाम था उधम सिंह। क्या नाम था? उधम सिंह। उधम सिंह जब सियाने हुए, जब बड़े हुए, तो इन्होंने उन्नीस सौ चालीस में, कब? उन्नीस सौ चालीस में इंग्लैंड के लंदन चले गए। कहाँ चले गए? इंग्लैंड के लंदन चले गए। कहाँ चले गए? इंग्लैंड के लंदन। और जनरल डायर को जो है वहाँ गोली मारकर हत्या कर दी। तो ये कब कर दिए? तो उन्नीस सौ चालीस में। कौन कर दिए? उधम सिंह। यानी ऑप्शन नंबर डी जो है इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉन्ग एवं we have made a tryst we with destiny, ये शब्द किसने कहे थे? तो ये शब्द जो है किसने कहे थे? ऑप्शन ए दिया, तो कौन कहे थे? ये कहे थे ऑप्शन नंबर ए, यानी उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की स्वतंत्रता के अवसर पर पंडित जवाहरलाल नेहरू कहे थे। कौन कहे थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है, कर्क रेखा ट्रॉपिकल ऑफ कैंसर किस शहर के पास से होकर गुजरती है? तो ट्रॉपिकल ऑफ कैंसर जो है किस शहर से होकर गुजरती है? तो सबसे पहले देख लीजिए कि ट्रॉपिकल ऑफ कैंसर जो है किस किस राज्य से होकर के गुजरती है। तो किस किस राज्य से होकर के गुजरेगा? तो ये जो है ट्रॉपिकल ऑफ कैंसर ऐसे गुजरता है। तो ये कौन कौन से राज्य से गुजरता है? गुजरात से गुजरता है। कहाँ से गुजरेगा? गुजरात से गुजरेगा। राजस्थान, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़। कौन सा? छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़, झारखंड। कौन सा? छत्तीसगढ़, झारखंड, त्रिपुरा और मिजोरम। कुल मिलाकर के जो है ये कितने राज्य से गुजरती है? तो आठ राज्य से गुजरती है। कितने राज्य से? आठ राज्य से।
तो देखिए ये कौन से शहर से होकर के गुजरेगा? तो चेन्नई से तो नहीं ही गुजरेगा, भोपाल से भी नहीं गुजरेगा, श्रीनगर से भी नहीं गुजरेगा। तो पश्चिम बंगाल राज्य से गुजरता है तो ये कौन सा हो जाएगा? कोलकाता, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है कोंकण तट किसके बीच फैला हुआ है? तो कोंकण तट जो है जो है किसके किसके बीच फैला हुआ है? देखिए तो ये जो है कौन कौन से कौन कौन से किसके किसके बीच फैला हुआ है? तो ये जो है गोवा और मुंबई के बीच फैला हुआ है। किसके बीच फैला हुआ है? गोवा गोवा और मुंबई के बीच फैला हुआ है। यहाँ पे गोवा और मुंबई है, तो इस दोनों के बीच कौन सा तट है? तो कोंकण तट है। जबकि यहाँ देखिएगा तो ये इसके नीचे जो है किनारी का तट है। कौन सा है? किनारी का तट है। और केरल के पास जो है मालाबार का तट है। कौन सा तट है? मालाबार का तट है। और जबकि यहाँ गुजरात के पास कौन सा तट है? तो ये जो है काठ काठियावाड़ का तट है। किसका तट है? काठियावाड़ का तट है। और सबसे बड़ा जो समुद्री समुद्री सीमा भी लगाता है वो कौन सा लगाता है? तो गुजरात लगाता है। और सबसे छोटा यानी सबसे कम कौन लगाता है? तो ये लगाता है आपका गोवा। कौन सा लगाता है? गोवा। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है बुलंद दरवाज़ा निम्नलिखित में से किस इमारत से संबंधित है? बुलंद दरवाज़ा जो है किससे संबंधित है? ऑप्शन ए ताजमहल कह रहा है, option B Lal Qila, option C Fatehpur Sikri और ऑप्शन डी सिकंदरा। तो बुलंद दरवाज़ा जो है ये किससे संबंधित है? तो ये आपका फतेह फतेहपुर सिकरी से संबंधित है। किससे संबंधित है? फतेहपुर सिकरी, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है भारत व श्रीलंका के बीच स्थित जल को क्या कहते हैं? तो देखिए भारत और श्रीलंका, ये आपका जो भारत है ये भारत है और यहाँ जो है आंसू के आकार का, किस आकार का? आंसू के आकार का श्रीलंका है। श्रीलंका के बीच कौन सी जल संधि है? तो ये जो है आपका पाक जल डमरू मध्य, क्या कह सकते हैं? पाक जल डमरू मध्य। इसके बीच जो जगह है इसे क्या कहते हैं? पाक जल डमरू मध्य। और ये श्रीलंका जो है ऊपर का शहर इसका कहलाता है जाफना। क्या कहलाता है? जाफना, जहाँ एलटीटी की समस्या थी। किसकी समस्या थी? एलटीटीई की समस्या थी, जिसमें जो है अपने तमिलनाडु के लोग यहाँ घुस गए थे, जिसमें हम लोग को जो है काफ़ी ज़्यादा सेना इसमें मरे थे। और यहाँ एक छोटा सा दर्रा है जिसे कहते हैं एलिफेंटा का दर्रा। क्या कहते हैं? एलिफेंटा का दर्रा। तो एलिफेंटा का दर्रा जो है वो कहाँ है? तो ये जो है आपका श्रीलंका में है। और श्रीलंका की राजधानी कहाँ है? तो श्रीलंका की राजधानी पहले थी कोलंबो। क्या थी? पहले कोलंबो थी, अब क्या हो गया? तो अब हो गया है श्री जयवर्धनपुरम। क्या हो गया है? श्री जयवर्धनपुरम। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा का सत्र एक वर्ष में न्यूनतम कितनी बार बुलाया जाता है? तो न्यूनतम जो है एक वर्ष में कितनी बार बुलाया जा सकता है? तो देखिए जैसा कि दो बार, कितना बार बुलाया जा सकता है? दो बार बुलाया जा सकता है, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। देखिए अब लोकसभा और राज्यसभा, किसकी? लोकसभा और राज्यसभा, ये आपका लोकसभा और ये क्या हुआ? तो राज्यसभा हुआ। ये किस में होता है? तो ये जो है संसद में होता है। किसमें होता है? संसद। संसद की चर्चा आर्टिकल कितना में है? तो उनासी में है। किसमें है? उनासी में है। और इसकी चर्चा जो है अस्सी में है और इसकी किसमें है? तो इक्यासी में है।
सॉरी, यहाँ जो है राज्यसभा की चर्चा 80 में है और लोकसभा की चर्चा कितने में है? इक्यासी में है। तो देखिए लोकसभा, लोकसभा क्या होता है? तो लोकसभा में कितनी सीटें होती है? तो लोकसभा में जो है आपका 545 सीट होती है। कितनी होती है? 545। जबकि राज्यसभा में कितना होता है? तो राज्यसभा में 245 होता है। राज्यसभा को क्या कहा जाता है? राज्यसभा को कहा जाता है अस्थायी सदन। क्या कहा जाता है? अस्थायी सदन। और लोकसभा को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है अस्थायी सदन। क्या कहा जाता है? अस्थायी सदन। इसके इसे, इसे जो है उच्च सदन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? राज्यसभा को उच्च सदन भी कहा जाता है और लोकसभा को निम्न सदन कहा जाता है। राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता है, जबकि लोकसभा को जो है भंग किया जा सकता है। इसका जो लोकसभा जो होता है ये प्रत्यक्ष सदन है। ये कैसा सदन है? प्रत्यक्ष सदन है। जबकि राज्यसभा कैसा सदन है? तो अप्रत्यक्ष सदन है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है शून्यकाल क्या है? तो शून्यकाल किसे कहते हैं? सो समझिए। तो देखिए शून्यकाल किसे कहेंगे? तो शून्यकाल कब होता है? तो जब प्रश्नकाल खत्म हो जाते हैं तब क्या होते हैं? शून्यकाल होते हैं। क्या होते हैं? शून्यकाल। यानी प्रश्नकाल जैसे ही खत्म होगा उसके बाद कौन सा काल हो जाएगा? तो शून्यकाल हो, काल होगा। और शून्यकाल कब से कब तक होता है? तो शून्यकाल जो है 12 से 1 के बीच होता है। जबकि प्रश्नकाल, प्रश्नकाल कब से कब तक होता है? तो 11 से 12 के बीच होता है, इसे प्रश्नकाल कहते हैं। और इसमें जो है कई तरह के प्रश्न पूछा जाता है। किससे पूछा जाता है? तो मंत्री से। इसमें एक पूछा जाता है तारांकित प्रश्न। क्या पूछा जाता है? तारांकित, तारांकित प्रश्न पूछा जाता है। एक सदस्य जो है इसमें 5 प्रश्न पूछ सकते हैं और एक दिन में 20 प्रश्न पूछा जा सकता है। इसका पूरक भी पूछ सकते हैं। और दूसरा जो होता है अतारांकित। कैसा होता है? अतारांकित होता है। ये करीब जो है आप 230 प्रश्न पूछ सकते हैं। और एक होता है अल्प सूचना, जो कि औरल पूछा जाता है, यानी मौखिक पूछा जाता है। और सदन कितने होते हैं? तो सदन सबसे पहले जो एक सदन होता है वो होता है आपका प्रश्नकाल। क्या होता है? प्रश्नकाल। और प्रश्नकाल के बाद क्या होता है? तो प्रश्नकाल के बाद होता है शून्यकाल। और शून्यकाल के बाद क्या होता है? तो शून्यकाल के बाद होता है लंच। क्या होता है? लंच होता है। और लंच के बाद क्या होता है? तो विधायी प्रस्ताव जो है इसमें चलना शुरू हो जाता है। तो प्रश्नकाल का समय क्या होता है? तो प्रश्नकाल का समय 11 से 12 होता है और शून्यकाल जो है 12 से 1 होता है। और लंच जो होता है वो आपका कितना से 1 से 2 होता है। और उसके बाद जो विधेयक होता है, क्या होता है? विधेयक कहिए या फिर इसे बाकी का प्रश्न कहिए, इसमें जो पूछा जाता है इसे कहते हैं, ये चलता है 2 से 4। कितना चलता है? 2 से 4। तो इसका सही आंसर जो है आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जब सदन में अति महत्वपूर्ण मामलों पर विचार होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? तो देखिए भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं वो राज्यसभा में कितने सदस्य को मनोनीत करते हैं? तो वो करते हैं 12 सदस्य के। कितने सदस्य को करते हैं? 12 सदस्य। अन्य क्षेत्र से करते हैं, जिसमें जैसा कि खेल क्षेत्र हो गया, शिक्षा के क्षेत्र, शिक्षा का क्षेत्र हो गया, इन सभी से जो है 12 सदस्य को ये क्या कर सकते हैं? चुन सकते हैं। लेकिन इनके द्वारा जो 12 सदस्य हैं इनके चुनाव में ये 12 सदस्य भाग नहीं लेंगे। हाँ, लेकिन यदि महाभियोग लग जाए, क्या लग जाए? महाभियोग। अगर राष्ट्रपति पे महाभियोग लग जाता है तो ये बारह सदस्य जो है इन पे क्या कर सकते हैं? वोटिंग कर सकते हैं। तो महाभियोग, महाभियोग की चर्चा किसमें है? तो आर्टिकल 61 में है।
देखिए दस नंबर क्वेश्चन है, संसद के दोनों सदनों की सम्मिलित बैठक कब बुलाई जाती है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति के चुनाव के लिए, ऑप्शन बी उपराष्ट्रपति के चुनाव, तो ये सब तो नहीं होगा, ये गलत ऑप्शन दिया हुआ है। ऑप्शन सी कहता है संविधान संशोधन बिल पारित करने के लिए, तो ये भी क्या है, गलत है। ऑप्शन डी है ऐसे बिल पर विचार विचार और उसे पारित करना जिस पर दोनों सदनों में क्या हो, मतभेद हो, तो तब ये जो है अब राष्ट्रपति क्या करेंगे, संयुक्त अधिवेशन को बुलाएंगे। ये अधिवेशन बुलाने का मतलब शक्ति किसे प्राप्त होता है, तो ये जो है आपको राष्ट्रपति को ही प्राप्त होता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा के स्पीकर का चुनाव कौन करता है? ऑप्शन ए संसद करेगा, ऑप्शन बी सीधे जनता करेगा, ये भी गलत है, जनता तो है ही नहीं। ऑप्शन सी लोकसभा सदस्यों द्वारा, ऑप्शन डी लोकसभा के बहुमत वाली पार्टी द्वारा, ये भी गलत है। तो ये कौन करता है, तो लोकसभा के लोकसभा का जो स्पीकर होता है इसका चुनाव लोकसभा सदस्य करता है, यानी ऑप्शन नंबर इसका जो है सी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगम साहित्य के काल से संबंधित पुरातत्विक सामग्री कहाँ से खोद कर निकाली गई है? Option A Madurai, option B Thanjavur, option C Arikamedu, option D Brahmagiri. तो इसका सही आंसर जो है आपका मदुरई हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? मदुरई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है बौद्ध साहित्य किस भाषा में लिखा गया? तो बौद्ध साहित्य जो था वो किस भाषा में लिखा गया? तो आपका इसका सही आंसर जो हो जाएगा पाली। किस भाषा में लिखा गया था? पाली भाषा में लिखा गया था। बौद्ध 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 धर्म का संस्थापक कौन था? तो महात्मा बुद्ध थे। कौन थे? महात्मा बुद्ध। इन्होंने ही बौद्ध धर्म की जो है स्थापना किए थे। जबकि बौद्ध संगीति जो है चार बौद्ध संगीति हुई थी। कितनी बौद्ध संगीति हुई थी? चार। कौन कब कब हुआ था? तो देखिए पहली बौद्ध संगीति और दूसरा, तीसरा और चौथा, ये चार बौद्ध संगीति हुई थी। ये पहला जो हुआ था ये हुआ था आपका चार सौ तिरासी में। कब हुआ था? चार सौ तिरासी। ये हुआ था कब? तीन सौ तिरासी हुआ था। और ये जो है दो सौ तिरासी, कहीं कहीं आपको दो सौ तिरासी मिलेगा और कहीं कहीं दो सौ पचपन मिलेगा। और ये चौथा जो हुआ था प्रथम सदी में हुआ था। कब हुआ था? प्रथम सदी में हुआ था। और ये कहाँ हुआ था? तो ये जो है राजगीर में हुआ था। कहाँ हुआ था? राजगीर। पहला जो हुआ था राजगीर में हुआ था, दूसरा जो है वैशाली में हुआ था। कहाँ हुआ था? वैशाली में हुआ था। और तीसरा जो हुआ था ये पाटलिपुत्र में हुआ था। कहाँ हुआ था? पाटलिपुत्र में। और चौथा जो हुआ था ये कुंडलवन में हुआ था। कहाँ हुआ था? कुंडलवन। कहाँ हुआ था? कुंडलवन में। इसके समय जो है राजा कौन थे? राजगीर में जब हुआ था तो इसके समय अजातशत्रु थे। कौन थे? अजातशत्रु थे। और वैशाली में जब हुआ तो इस समय कौन थे? कालाशोक थे। इस समय कौन थे? कालाशोक थे। और जब तीसरा हुआ तो इस समय राजा कौन थे? तो इस समय जो राजा है आपका कनिष्क था। कौन था? कनिष्क। सॉरी, कनिष्क जो है चौथा में था। किसमें था? चौथा में कौन राजा था? तो कनिष्क था। और तीसरा में जो है अशोक था। कौन था? और तीसरा जो बौद्ध संगीति हुआ था ये अशोक के समय हुआ था। तो ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इसे याद रखिएगा। जबकि इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो पाली। ये कौन से भाषा में लिखा गया था? तो ये जो है पाली भाषा में लिखा गया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से प्राचीन भारत के किस राजा को आधुनिक लेखकों ने राजा के भेष में सन्यासी कहा है? तो ये किसे कहा है? तो ये अशोक को कहा गया है। किसे कहा गया है? अशोक। अशोक अशोक का जो है पिता कौन था? तो अशोक का पिता जो है बिंदुसार था। कौन था? अशोक के पिता का नाम क्या था? बिंदुसार था।
पिता का नाम बिंदुसार था। इनका जन्म जो है, इनका जन्म 304 ईसा पूर्व में हुआ। ये ऐसा कहा जाता है कि अशोक जो है राजा बनने के लिए अपने निन्यानवे भाइयों की क्या की थी, हत्या की थी। जबकि ये अपना राज्याभिषेक जो है दो सौ उनहत्तर ईस्वी में जो है इन्होंने अपना क्या किया, ईसा पूर्व में राज्याभिषेक किया था। जबकि आठवें वर्ष, राज्याभिषेक के आठवें वर्ष जो है दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में इन्होंने कलिंग पे आक्रमण कर दिया। कहाँ आक्रमण कर दिया? कलिंग पे आक्रमण कर दिया। जबकि इनका जो है कई सारा, इनका जो है कई सारा जो है आपका लेख लिखा हुआ मिलता है, जिसे अभिलेख या शिलालेख भी कहते हैं, जो कई भाषा में है, जैसा कि ब्राह्मी भाषा। कौन सा भाषा? ब्राह्मी भाषा में इनका लेख मिलता है। खरोष्ठी लिपि में मिलता है। कहाँ मिलता है? खरोष्ठी लिपि। अरमाइक लिपि, कौन सा? अरमाइक लिपि और ग्रीक लिपि में मिलता है। कहाँ मिलता है? अरमाइक लिपि और ग्रीक लिपि में जो है इनका शिलालेख मिलता है। जबकि सबसे पहली बार इनके जो अभिलेख की पढ़ने की जो सफलता मिली थी ये अट्ठारह सौ सैंतीस में मिली थी। और किसे मिली थी? तो ये जेम्स प्रिंसेप को मिला था। किसे मिला था? जेम्स प्रिंसेप। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है चट्टानों को काट कर बनाए गए एलिफेंटा के प्रसिद्ध मंदिर किसने बनवाया? तो एलिफेंटा के जो प्रसिद्ध मंदिर है ये किसने बनवाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रकूट। कौन बनवाए थे? राष्ट्रकूट शासकों ने जो है एलिफेंटा का मंदिर बनवाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस क्षेत्र में मध्य रात्रि का सूर्य जैसी घटना हो, हो सकती है? तो ये जो है कहाँ हो सकती है? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा आर्कटिक एवं अंटार्कटिक प्रदेशों में। किस प्रदेशों में? आर्कटिक और अंटा अंटार्कटिक प्रदेश में। नेक्स्ट है अश्व अक्षांश। अश्व अक्षांश का संबंध है, तो अश्व अक्षांश का जो संबंध है वो किससे है? तो ये जो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका, ये अश्व अक्षांश होता है वैसे 30 से 35 के बीच। कितना के बीच होता है? 30 से 35 के बीच होता है। जबकि आपके क्वेश्चन में दिया कितना है? तो 30 से 40 दिया है। तो ये कौन सा आंसर सही होगा? तो 30 से 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश और दक्षिणी अक्षांश हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है क्षोभ मंडल की मोटाई बढ़ जाती है। क्षोभ मंडल की मोटाई जो है कब बढ़ जाती है? ऑप्शन ए कह रहा है कि गर्मी में, ऑप्शन बी कह रहा है जाड़े में, ऑप्शन सी बसंत में, ऑप्शन डी यह कभी भी नहीं बदलता। तो क्षोभ मंडल यानी ट्रोपोस्फीयर की जो मोटाई है वो कब बढ़ जाती है? तो ये बढ़ जाती है आपकी गर्मी में। कब बढ़ जाती है? गर्मी बढ़ जाती है। जबकि वायुमंडल के कितने परत होते हैं? तो वायुमंडल के जो है चार परत होते हैं। वैसे कितने परत होते हैं? चार। सबसे पहला जो होता है क्षोभ मंडल। कौन सा होता है? क्षोभ मंडल। उसके बाद जो होता है समताप मंडल। कौन सा होता है? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल। कौन सा? मध्य मंडल। और एक कौन सा होता है? तो बहिर्मंडल होता है। इसी में जो है आपका एक आयन मंडल भी आ जाता है। तो कुल मिला के चार होता है। कितना होता है? चार। इसी को बांट दीजिएगा तो कितना हो जाएगा? पाँच हो जाएगा। अब तो इसका सही आंसर जो है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, नहीं गर्मी में हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है ज्वार भित्ति क्या है? तो ज्वार भित्ति जो है ये क्या है? टाइडल बोर क्या होता है? तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो इसका सही आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? डी। नदी के मुहाने पर ऊर्ध्वाधर प्रवाह में चलने वाली ज्वारीय तरंग क्या कहलाती है? तो ये जो है ज्वार कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक दिन में बढ़ जाता है यदि कोई पार करे। एक दिन में क्या बढ़ जाएगा यदि कोई व्यक्ति जो है पार कर जाए? तो इसका जो है सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी, 180 डिग्री देशांतर पश्चिम से पूरब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य के परिप्रेक्ष्य में चंद्रमा का परिक्रमण काल है, तो ये जो है परिक्रमण काल कितना है? तो इसका सही आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ये यानी एक संयुक्त महीने के लिए बराबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है 1919 में गांधी जी ने सत्याग्रह सभा का आयोजन निम्न में से किसके विरोध में किया? तो जो सत्याग्रह का सभा था वो किनके विरोध, तो ये किनके विरोध में किए थे? तो रॉलेट एक्ट के विरोध में किए थे। किनके विरोध में? रॉलेट एक्ट। अब जानते हैं कि थोड़ा सा रॉलेट एक्ट क्या था। तो रॉलेट एक्ट कानून जो है ये सर एनारिकल सर एनारिकल रॉलेट की अध्यक्षता में जो है इसे लाया गया था। किसके अध्यक्षता में? तो सर सिडनी रॉलेट की अध्यक्षता में जो है इसे रॉलेट एक्ट कानून को लाया गया था। जबकि ये आया कब था? तो ये जो है 19 मार्च, कब आया था? 19 मार्च 1919 को रॉलेट एक्ट कानून लागू हो गया था। क्या लागू हो गया था? रॉलेट एक्ट। जबकि इसका पूरा नाम क्या था? तो एनारिकल एंड रेगुलेशन एक्ट जो है इसका पूरा नाम था, जिसके तहत शक के आधार पर जो है किसी भी व्यक्ति को ये गिरफ्तार कर सकता था। इसी में जो है 30 मार्च 1919 को स्वामी श्रद्धानंद ने कर मत दो आंदोलन किया, जबकि कर मत दो का नारा जो है ये सरदार वल्लभ भाई पटेल का नारा है। किसका नारा है? सरदार वल्लभ भाई पटेल। इसी में क्या हुआ था कि इसी में जो है 6 अप्रैल, कब? 6 अप्रैल 1919, 6 अप्रैल 1919 को गांधी जी द्वारा देशव्यापी हड़ताल किया गया। क्या किया गया? देशव्यापी हड़ताल किया गया। इसी में 8 अप्रैल, कब? 8 अप्रैल 1919 को जो है गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया। क्या कर लिया गया? गिरफ्तार कर लिया गया। इस सत्याग्रह का केंद्र क्या था? तो इसका केंद्र जो है पंजाब था। इसे बिना दलील, बिना अपील, बिना वकील का कानून कहा गया। गांधी जी ने इसे काला कानून कहा। क्या कहा? काला कानून कहा। इसी के तहत जो है दो नेता, हमारे यहाँ के दो प्रमुख नेता थे जिन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था। एक थे सैफुद्दीन किचलू और एक जो थे सत्यपाल, सत्य सत्यपाल को गिरफ्तार कर लिया गया था। एक सत, सब, सैफुद्दीन किचलू और एक कौन थे? सत्यपाल को गिरफ्तार कर लिया गया। और इसी के विरुद्ध में जो है सभी लोग जालियांवाला बाग बाग में जो है इकट्ठा हुए थे, जिसके कारण इसका जो है जानकारी मिल गया अंग्रेजों को। अंग्रेजों ने निहत्थे लोगों पर क्या किया? गोली चला दी और इसमें काफ़ी सारे लोग जो है मारे गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी नदी उड़ीसा में डेल्टा बनाती है? तो उड़ीसा में कौन सी नदी है जो डेल्टा बनाएगी? महानदी पे कौन से बांध है? तो हीराकुंड बांध। तनी आराम से, आराम से, आराम से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी नदी उड़ीसा में डेल्टा बनाती है? ऑप्शन ए महानदी। तो देखिए यही आंसर जो है सही है। कौन सी नदी बनाती है? महानदी जो है वहाँ क्या बनाती है? तो डेल्टा बनाती है। और नर्मदा नदी, कौन सी नदी? नर्मदा नदी जो है ये एस्चुरी बनाती है। क्या बनाती है? एस्चुरी। कौन सी नदी बनाएगी? तो ये जो है नर्मदा नदी एस्चुरी बनाएगी। और गंडक नदी, गंडक नदी जो है ये गंगा का सहायक नदी है। और ये गोदावरी नदी, गोदावरी नदी जो है अपनी डेल्टा आंध्र प्रदेश राज्य में बनाती है। कहाँ बनाती है? ये आंध्र प्रदेश राज्य में जो है अपनी क्या बनाती है? तो ये जो है डेल्टा बनाती है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी कार्बनिक चट्टान है? तो कार्बनिक चट्टान जो है निम्न में से कौन सा है? ऑप्शन ए संगमरमर, ऑप्शन बी कोयला और ऑप्शन सी ग्रेनाइट और ऑप्शन डी स्लेट। तो इसमें जो है कौन सा सही हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कोयला जो है क्या है? तो कार्बनिक है। अब कोयला के बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो देखिए कोयला जो है चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के। सबसे अच्छा कोयला जो होता है उसे कहते हैं एंथ्रासाइट। क्या कहते हैं? एंथ्रासाइट। उसके बाद जो होता है anthracite bituminous, anthracite bituminous, bituminous lignite, lignite और पीट। सबसे घटिया कोयला जो होता है वो आपका पीट कोयला होता है, जबकि सबसे अच्छा कोयला जो होता है वो कौन सा होता है? एंथ्रासाइट कोयला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है वायु प्रवाह के बीच में पर्वतों के आ जाने से जो वर्षा होती है उसे क्या कहते हैं? तो वायु वायु प्रवाह में जो पर्वत आ जाते हैं बीच में बीच में और उसके कारण जो वर्षा होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं पर्वतीय वर्षा। क्या कहते हैं? पर्वतीय वर्षा कहते हैं। पर्वत के कारण जो वर्षा होता है उसे क्या कहते हैं? पर्वतीय वर्षा। और जो चक्रवात, चक्रवात जब आता है तो चक्रवात के कारण जो वर्षा आता है उसे क्या कहते हैं? चक्रवातीय वर्षा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मूलभूत अधिकारों का मुख्य उद्देश्य है। जो मूलभूत अधिकार है उसका मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? सी, व्यक्तित्व स्वतंत्रता सुनिश्चित करना। क्या करना? व्यक्तित्व स्वतंत्रता को जो है सुनिश्चित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूल संविधान में मूलभूत अधिकारों को सात भागों में वर्गीकृत किया गया था, परंतु अब केवल तीन वर्ग, ऑप्शन बी चार वर्ग, ऑप्शन सी पांच वर्ग और ऑप्शन डी छः वर्ग। तो पहले जो है ये सात वर्गों में विभाजित किया गया था, लेकिन अब ये कितना हो गया? तो ये जो है अब आपका छः हो गया है। कितना हो गया है? छः। पहले था समता का अधिकार। किसका अधिकार था? समता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार। किसका अधिकार? समता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार। और एक था शोषण के विरुद्ध अधिकार। कौन सा? शोषण के विरुद्ध अधिकार। जो समता का अधिकार था ये आपका अनुच्छेद चौदह से अठारह तक था, जबकि स्वतंत्रता का अधिकार जो है ये उन्नीस से बाईस था। और शोषण के विरुद्ध जो था ये तेईस से चौबीस था। और चौथा जो था, चौथा कौन सा था? तो चौथा जो है आपका धार्मिक स्वतंत्रता था। क्या था? धार्मिक स्वतंत्रता। ये कितने से कितने में था? तो ये जो है पच्चीस से अट्ठाईस अनुच्छेद में था। जबकि शिक्षा का अधिकार कौन सा? शिक्षा का अधिकार जो है ये किस में था? तो ये जो है आपका उनतीस से तीस में था। किस में था? उनतीस से तीस में। और एक था संपत्ति का अधिकार। कौन था? संपत्ति का अधिकार। संपत्ति का अधिकार इकतीस में था। और जो आपका सातवां था वैधानिक अधिकार। कौन सा अधिकार था? वैधानिक। वैधानिक उपचार का अधिकार था, ये था आपका बत्तीस में।
तो ये जो है एक जो छठा जो था आपका संपत्ति का अधिकार, कौन था छठा? संपत्ति का अधिकार। इस संपत्ति को अधिकार को खत्म कर दिया गया। क्या कर दिया गया? अब खत्म कर दिया गया। और अब कितने अधिकार हो गए? तो ये अब जो है आपका छः अधिकार हो गए। कितने? छः। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है भारत की नागरिकता के लिए आवेदन करने से पहले व्यक्ति को आवश्यक रूप से न्यूनतम कितनी कालावधि तक यहाँ निवास करना पड़ता है। यदि मान लीजिए कोई व्यक्ति जो है यदि भारत की नागरिकता लेना चाहता है तो उसे कितने वर्षों तक जो है भारत में रहना होगा? तो उसे रहना पड़ता है दस वर्षों तक। कितने वर्षों तक रहना पड़ेगा? दस वर्षों वर्षों तक जो है इसे भारत में रहना पड़ेगा, तब उसे क्या मिलेगा? तब जो है भारत की नागरिकता मिलेगी। अब नागरिकता जो है हम कई प्रकार से ले सकते हैं। क्या कर सकते हैं? नागरिकता कई प्रकार से प्राप्त कर सकते हैं। यदि उसका जन्म भारत में हुआ हो, कहाँ हुआ हो? यदि उसका जन्म भारत में हुआ फिर भी उसे नागरिकता मिल जाएगी। या उसका माता पिता जो है भारत में जन्म लिए हो, या संविधान लागू होने से पाँच साल पहले से यहाँ रह रहा हो, भारत में रह रहा हो, तो भी उसे क्या हो जाएगा? तो नागरिकता उसे मिल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है भारत का संविधान एकल नागरिकता प्रदान करता है। तो ये कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? एकल। हमारे यहाँ जो है दोहरी नागरिकता नहीं है, तो कैसी नागरिकता है? एकल नागरिकता, यानी भारत में जो है आप एक ही नागरिकता रख सकते हैं, जबकि दो नहीं रख सकते हैं। लेकिन विषम परिस्थिति में जो है रख सकते हैं, जैसे कि बहुत जाने माने या बहुत बड़े संगीतकार हो गए तो ये लोग रख सकते हैं, लेकिन जनरली कितना है तो एकल नागरिकता है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नए राज्यों के निर्माण अथवा विद्यमान राज्यों की सीमाओं को परिवर्तित करने का अधिकार होता है। ऑप्शन ए राष्ट्रपति को, ऑप्शन बी संसद को, ऑप्शन सी निर्वाचन आयोग को और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो ये अधिकार जो है किसके पास होता है? तो ये अधिकार जो है संसद के पास होता है। किसके पास होता है? संसद। इसके लिए जो है आर्टिकल दो, कौन सा? आर्टिकल दो और आर्टिकल तीन में कहा गया है कि राष्ट्रपति के पूर्व अनुमति के अनुसार जो है ये आर्टिकल दो में कोई भी संसद जो है किसी भी राज्य को अपने भारत में मिला सकता है, मिला सकता है। किसके? आर्टिकल दो के अनुसार। जबकि आर्टिकल तीन में कहा गया है कि राष्ट्रपति के पूर्व अनुमति के अनुसार जो है किसी भी राज्य के सीमा, नाम, ये सब में जो है परिवर्तन कर सकता है। ये किसके अनुसार? आर्टिकल तीन में। और कहा गया है कि आर्टिकल दो और तीन को जो है आर्टिकल तीन सौ अड़सठ के बाहर रखा गया है। किसके बाहर? तीन सौ अड़सठ के, क्योंकि इसमें जो है किसी प्रकार का कोई संशोधन नहीं हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है नरसिंह अवतार से कौन संबंधित है? तो नरसिंह अवतार जो है किनका अवतार है? Option A Brahma, option B Vishnu और option C Mahesh, option D Kali. तो ये जो है किनका अवतार माना जाता है? तो ये माना जाता है आपका विष्णु का अवतार। किसका? विष्णु का अवतार। नेक्स्ट क्वेश्चन है लेक्सिकोग्राफी है, ये जो है लेक्सिकोग्राफी ये क्या है? ऑप्शन ए कह रहा है शब्दकोश रचना की कला, तो ये इसी यही आंसर जो है इसका सही है। कौन सा? शब्दकोश रचना की कला। नेक्स्ट क्वेश्चन है हैदराबाद किस नदी के किनारे है? तो हैदराबाद जो है किस नदी के किनारे है? तो हैदराबाद जो है आपका मूसी नदी के किनारे है। किस नदी के किनारे है? मूसी नदी, यानी ऑप्शन नंबर इसका जो है सी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक अधिकारों का हनन होने पर निम्न में से कहाँ अपील की जा सकती है? यदि मान लीजिए कि आपका जो मौलिक अधिकार है उसका हनन किया जा रहा है तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं? ऑप्शन ए उच्च न्यायालय में, ऑप्शन बी सर्वोच्च न्यायालय में, ऑप्शन सी उच्च या सर्वोच्च न्यायालय में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आप जो है इसके लिए कहाँ जा सकते हैं? तो आप जा सकते हैं उच्च न्यायालय। कहाँ जा सकते हैं? उच्च न्यायालय। ऐसा कहा गया है कि यदि मौलिक अधिकारों का आपका हनन किया जा रहा है तो सुप्रीम कोर्ट जो है, सुप्रीम कोर्ट उच्च या सर्वोच्च न्यायालय जो है आपका क्या करेगा? रखवाला। यानी ये जो क्या है रखवाला है, यानी कह सकते हैं कि मौलिक अधिकार का क्या है, ये रखवाला है सुप्रीम कोर्ट। नेक्स्ट है, मिजोरम की राजधानी कहाँ है? तो मिजोरम की राजधानी कहाँ है? तो मिजोरम की राजधानी आइजोल है। कहाँ है? आइजोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थे इनके संस्थापक कौन थे? तो डब्ल्यू सी बनर्जी थे। कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी यानी व्योमेश चंद्र बनर्जी। कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। सॉरी, देखिए ये व्योमेश चंद्र बनर्जी जो थे इसके पहले कांग्रेस के अध्यक्ष थे। क्या थे? पहले अध्यक्ष कौन थे? तो व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। जबकि इनका संस्थापक कौन थे? तो इनका संस्थापक जो है डॉक्टर ए ओ ह्यूम थे। कौन थे? डॉक्टर ए ओ ह्यूम, यानी ए ओ ह्यूम जो है इनके संस्थापक थे। तो इसका सही आंसर कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल राइट है। जबकि कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो कांग्रेस की स्थापना जो है अठारह सौ पचासी में हुआ था। कब हुआ था? अठारह सौ पचासी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस स्थान पर भगवान बुद्ध को निर्वाण की प्राप्ति हुई थी? तो भगवान बुद्ध को जो है निर्वाण की प्राप्ति कहाँ हुआ था? Option A Bodh Gaya, option B Kushinagar, option C Sarnath और ऑप्शन डी लुम्बनी। तो महात्मा बुद्ध को जो है ये निर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ था? तो ये हुआ था कुशीनगर में। कहाँ हुआ था? कुशीनगर, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, हीनयान तथा महायान किस धर्म के दो भाग है? तो ये हीनयान और महायान जो है किस धर्म के दो भाग है? ऑप्शन ए सिख धर्म, ऑप्शन बी हिंदू धर्म, ऑप्शन सी बौद्ध धर्म, ऑप्शन डी जैन धर्म। तो ये कौन सा हो जाएगा? ये जो है आपका बौद्ध धर्म हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, देश में बेरोजगारी बढ़ने का मुख्य कारण क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा है? तो आपको बताना है कि ये जो बेरोजगारी बढ़ रही है इसका मुख्य कारण क्या है? गरीबी, ऑप्शन बी काला धन, ऑप्शन सी निरक्षरता, ऑप्शन डी जनसंख्या में तीव्र वृद्धि। तो जैसा कि आप जानते हैं कि जनसंख्या में जो है काफ़ी वृद्धि हो रही है और जैसे जैसे जनसंख्या में वृद्धि होगी क्या होगी? रोजगार घटती जाएगी। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पीर पंजाल श्रेणी कहाँ स्थित है? पीर पंजाल जो है कहाँ है ये आपको बताना है। तो ऑप्शन ए कह रहा है हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन बी उत्तरा उत्तरांचल, ऑप्शन सी अरुणाचल प्रदेश और ऑप्शन डी जम्मू कश्मीर। तो जो पीर पंजाल है ये कहाँ है? तो ये आपका जम्मू कश्मीर में है। कहाँ है? जम्मू कश्मीर। हिमालय, हिमालय में कितने भाग होते हैं? तो हिमालय में जो है सबसे ऊपर जो होता है ट्रांस हिमालय। कौन सा होता है? ट्रांस हिमालय। दूसरा जो होता है बृहद हिमालय। कौन सा होता है? ट्रांस हिमालय, बृहद हिमालय, मध्य हिमालय। कौन सा? मध्य हिमालय। और चौथा जो होता है शिवालिक। कौन सा होता है? शिवालिक।
और ट्रांस में जो है चार भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं? चार भाग। तो कौन कौन सा होता है? काराकोरम। कौन सा होता है? काराकोरम। कौन सा होता है? काराकोरम। और दूसरा लद्दाख, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, जास्कर, जास्कर और चौथा जो होता है पीर पंजाल। कौन सा होता है? पीर पंजाल। ये चार श्रेणी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन रूसी यात्री ने सर्वप्रथम अंतरिक्ष में कदम रखा? तो कौन सा रूसी यात्री था जो सबसे पहली बार जो है कदम रखा? और इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये कौन सा हो जाएगा? यूरी गागरीन। कौन सा हो जाएगा? यूरी गागरीन, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसदीय तंत्र में निम्नलिखित निम्नलिखित में से वास्तविक कार्यपालिका कौन है? तो संसदीय तंत्र में जो है वास्तविक कार्यपालिका कौन कहलाता है? ऑप्शन ए राज्य का मुखिया, ऑप्शन बी मंत्रिपरिषद। तो यही जो है इसका क्या है सही आंसर। तो मंत्रिपरिषद जो है इसका मुख्य कार्यपालिका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश किस भाषा में लिखा गया? तो जो सत्यार्थ प्रकाश है ये किस भाषा में लिखा गया था? तो इसका सही आंसर जो है ऑप्शन नंबर ए है। कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूस क्रांति का प्रमुख सूत्रधार कौन था? तो रूस क्रांति का जो है प्रमुख सूत्रधार कौन था? Option A Karl Marx, option B Stalin, option C Lenin. तो इसका जो मुख्य सूत्रधार था वो कौन था? लेनिन था, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है इसका बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राग भैरवी का गायन काल है। तो राग भैरवी जो है इसका गायन काल कितना है? ऑप्शन ए दोपहर में, ऑप्शन बी प्रातः काल में। तो इसे कब गाया जाता है? तो इसे जो है प्रातः काल में गाया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर इसका क्या है? सी जो है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट है, नॉन स्टिक रसोई के बर्तन पर किससे परत चढ़ाई जाती है? तो इस पर जो है किसका परत चढ़ाया जाता है? Option A, option A PVC, option C, option B silicon, option C graphite और ऑप्शन डी जो है टेफ्लॉन। तो इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा हो जाएगा? टेफ्लॉन। किसका परत चढ़ाया जाता है? तो टेफ्लॉन का परत चढ़ाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आग पकड़ने के लिए कौन सा फाइबर न्यूनतम प्रवृत्त है? तो कौन सा न्यूनतम प्रवृत्त है जिससे क्या हो जाए, आग पकड़ ले? तो ये कौन सा है? सूती है, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है इसका बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन न तो तत्व है न ही यौगिक है? तो ये कौन सा जो है तत्व न, न तत्व है और न क्या है यौगिक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो वायु। वायु न तो तत्व है और न ही क्या है यौगिक है। जबकि जल, जल का जो फार्मूला होता है ये जानते हैं एच टू ओ, तो ये क्या है यौगिक है। पारा, पारा का क्या होता है? तो एच जी होता है और ये क्या है तत्व है। सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड का एन ए सी एल है तो ये क्या है यौगिक है। जबकि वायु, वायु में बहुत सारा तत्व मिला होता है तो ये क्या है, ये जो है आपका यौगिक न तत्व है न क्या है यौगिक है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी धातु नाइट्रिक अम्ल द्वारा प्रभावित नहीं होता है? तो कौन सा धातु है जो नाइट्रिक अम्ल द्वारा प्रभावित नहीं होता है? तो ये जो है सोना जो है आपका प्रभावित नहीं होता है, जिसे क्या कहते हैं? तो नाइट्रिक अम्ल को कहते हैं एक्वारेजिया। क्या कहते हैं? एक्वारेजिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातुओं के विषय में निम्नलिखित भौतिक गुण विषयक कथनों में कौन सा असत्य है? तो इसमें जो है कौन सा असत्य है? जैसा कि वे का मैलिएबल नहीं है, ऑप्शन बी वे तन्य नहीं है। किसके बारे में कर रहे हैं? तो ये जो है अधातु के बारे में। तो देखिएगा तो धातु, धातु में जो होता है ये अधात्य वर्धनीयता का गुण होता है, जबकि धातु जो होता है धातु क्या होता है? तो धातु में तन्यता का गुण होता है, जबकि लिखा वे तन्य नहीं है, वे विद्युत प्रवाहक नहीं है। ऑप्शन डी कहा अधिकांश में उच्च मेल्टिंग व बॉइलिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट होते हैं। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो इसका सही आंसर जो है धातुओं के विषय, जैसा कि क्वेश्चन कह रहा है कि धातुओं के विषय में निम्नलिखित भौतिक गुण विषय कथनों को विषय विषय कथनों में कौन सा असत्य है? तो कौन सा असत्य है? तो इसका जो है ऑप्शन नंबर डी जो हो जाएगा, क्या हो जाएगा? असत्य हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित धातुओं में से किसमें न्यूनतम गलनांक होता है? तो ऐसा कौन सा धातु है जिसमें न्यूनतम गलनांक होता है? तो ये होता है आपका पोटेशियम में। किसमें होता है? पोटेशियम। पोटेशियम का संकेत होता है कि, और इसका परमाणु संख्या होता है उन्नीस। कितना होता है? उन्नीस। और इसका जो संयोजकता होता है वो कितना होता है? वन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैल्विन कैल्विन स्केल में मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? कैल्विन स्केल में देखिएगा तो मानव शरीर का तापमान कितना होता है? तो ये होता है आपका तीन सौ दस। कितना होता है? तीन सौ दस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन बड़े शहरों की वायु को प्रदूषित करता है? तो कौन प्रदूषित करता है? तो ये करता है कॉपर ऑक्साइड। कौन करता है? कॉपर ऑक्साइड, यानी ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वास्तविक गैस दबाव लगाकर तब द्रव्य में बदली जा सकती है, बदली जा सकती है जबकि उसका तापमान, जब उसका तापमान क्या हो जाए, क्रांतिक तापमान पर होता है। क्या होता है? क्रांतिक तापमान, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, हाइड्रोजन परमाणु का द्रव्यमान तथा इसकी कक्षा में परिक्रमण परिक्रमारत इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान का अनुपात लगभग होता है। तो ये इलेक्ट्रॉन का जो द्रव्यमान होता है ये कितना होता है? लगभग जो है 840 होता है। कितना होता है? 840। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैकेलाइट निम्नलिखित का बहुलक है। तो वैकेलाइट जो है किसका बहुलक है? तो बहुलक जो है ये किसका है? तो ऑप्शन नंबर सी, कौन सा है? सी, यानी ए और बी दोनों का, फॉर्मल्डिहाइड और फिनॉल दोनों का जो होता है ये किसका बहुलक है? तो फॉर्मल बेकेलाइट का है। किसका है? बेकेलाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी दर्पण की न्यूनतम लंबाई क्या होनी चाहिए जिसमें एक व्यक्ति अपना पूरा प्रतिबिंब देख सकता है? तो इसका न्यूनतम क्या होना चाहिए? तो इसका जो न्यूनतम होना चाहिए उसकी लंबाई के करीब करीब आधा होना चाहिए। क्या होना चाहिए? उसकी लंबाई का आधा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत चुंबकीय तरंगों में से कौन सा तरंग दैर्ध्य सबसे लंबा है? तो सबसे लंबा तरंग दैर्ध्य जो है वो कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर सी, यानी वन पॉइंट सेवन फोर गुने ten to the power six metre है। नेक्स्ट है, धातु के टेबल पर रखा गर्म कॉफ़ी का कप किस विधि से ठंडा होगा? तो वो जो है किस विधि से ठंडा होगा? तो वो आपका होगा संवहन विधि से। किस विधि द्वारा? संवहन एवं विकिरण द्वारा जो है वो क्या होगा? कप जो है ठंडा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए, एक साफ शीशे के प्लेट पर पानी की बूंद गिराने से वह फैल जाता है, जबकि पारे की एक बूंद गोलाकार बनी रहती है, क्योंकि पारा धातु होता है। क्या होता है? पारा धातु होता है। बी कह रहा है कि पारे का घनत्व तो पानी के घनत्व से अधिक होता है। ऑप्शन सी कह रहा है कि पारे का असमंजन असमंजन उसका शीशे के साथ आसमंजन से अधिक होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा।